नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak पे हमारी स्पेशल रिपोर्ट। मैं हूं रजत देवगन। अदानी ग्रुप सुर्खियों में है। हाल फिलहाल में एक के बाद एक सिलसिलेवार तरीकों से खबरें आई, लेकिन इस बार जो खबर आई वो वाकई चौंकाने वाली थी। आपको ये तो पता है कि अंबुजा और ACC को अदानी ग्रुप ने एक्वायर कर लिया है, लेकिन खबर अब यहां पर यह है कि जितना हिस्सा ACC और अंबुजा में खरीदा था अदानी ने, उसको पूरा का पूरा प्लेज कर दिया, गिरवी रख दिया। जी हां, अदानी ने अंबुजा में 63.15 परसेंट हिस्सा खरीदा, ACC में 56.69 परसेंट हिस्सा खरीदा और उसको प्लेज कर दिया, गिरवी रख दिया। और ये जो गिरवी रखे हिस्से की वैल्यू बैठती है ये है 1300 करोड़ यूएस डॉलर्स। इंडियन रुपीस में इसको आंकेंगे तो एक लाख करोड़ से ज़्यादा की राशि बैठ जाएगी। एक लाख करोड़ से ज़्यादा के शेयर्स प्लेज कर दिए हैं अदानी ने। तो ऐसा किया क्यों, इसकी ज़रूरत क्या आन पड़ी? और अब निवेशकों के मन में है बहुत बड़े बड़े सवाल, तो उन्हीं सवालों को उठाते हैं। सबसे पहले अंबुजा ACC को जो एक्वायर किया, एक्विजिशन किया, उसके कुछ ही दिनों बाद ये हिस्सा गिरवी रखने की नौबत क्यों आन पड़ी? अदानी ने क्यों रखा है ये हिस्सा गिरवी? देखिए, कंपनी ने इस पर कुछ स्पष्टता भी दी है। वो ये कह रहे हैं कि आ, कुछ चुनिंदा लेंडर्स और साथ ही साथ फाइनेंशियल पार्टीज के हित में ये फैसला उठाया गया है। अदानी ग्रुप को कारोबार के लिए इस समय रकम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और अलग अलग सेगमेंट्स में आपको पता ही है, पोर्ट से लेकर एफ एम सी जी, पावर, सभी में ही अदानी ही अदानी देखने को मिल रहा है। लेकिन ये जो रकम गिरवी रखे रखी रकम है, ये एज्यूम करके चलिए कि ये सीमेंट सेक्टर में ही इस्तेमाल होगी। और 2030 तक अदानी का लक्ष्य है कि वो अपनी सीमेंट कैपेसिटी जो अंबुजा और ACC की है उसको 70 एमटीपीए से बढ़ाकर 140 एमटीपीए कर देगा। तो एक तो ये कारण हो गया। लेकिन कुछ दिन पहले एक खबर ये आई थी कि प्रमोटर्स अंबुजा में फंड इन्फ्यूज कर रहे हैं। बीस हजार करोड़ रुपए अदानी ग्रुप अंबुजा सीमेंट में फंड डालेगा और इसके बदले होगा ये कि अंबुजा अदानी ग्रुप को 47.74 करोड़ वारंट्स जारी कर देगा। उसकी वैल्यू बैठेगी बीस हजार करोड़ रुपए और ये अंबुजा सीमेंट के हाथ में आ जाएगी। तो ये सबसे बड़ी कैश रिच कंपनी हो जाएगी सीमेंट सेक्टर में। यहां तक तो सब कुछ ठीक था, लेकिन इस कैलकुलेशन को अब समझिए जब ये हिस्सा गिरवी रखा गया है। अदानी ग्रुप ने अंबुजा में रकम डाली बीस हजार करोड़ रुपए। अंबुजा और ACC में गिरवी हिस्से की जो वैल्यू है वो है एक लाख करोड़ रुपए, यानी कि प्रमोटर ने डाले तो बीस हजार करोड़ रुपए कंपनी में अंबुजा में, लेकिन अंबुजा और ACC के Share प्लेज कर कर जुटा लिए एक लाख करोड़ रुपए। और ऊपर से अंबुजा और ACC की जो ग्यारह हजार करोड़ रुपए की नकदी थी इनकी बुक्स में, वो भी अब अदानी ग्रुप के पास आ गई। तो आप ये समझो कि प्रमोटर तो अंबुजा में बीस हजार करोड़ रुपए डालने की बात कर रहा था, लेकिन प्लेज इक्विटी हो गई एक लाख करोड़ रुपए की, जो वहां से अदानी ग्रुप को मिल गया, और ऊपर से ग्यारह हजार करोड़ रुपए जो अंबुजा और ACC में थे वो भी अब अदानी ग्रुप को मिल गए। एक लाख ग्यारह हजार करोड़ से ज़्यादा की राशि अदानी ग्रुप के हाथ लग गई और अंबुजा में डले हैं बीस हजार करोड़ रुपए। तो ये कैसा गणित है, यही इस समय निवेशक समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सवाल तो उठेंगे और अब देखना होगा कि ये जो इतनी ज़बरदस्त रकम अंबुजा के पास आई है, अदानी ग्रुप के पास आई है, ये आखिरकार इसका यूज़ कैसे करेंगे। ऊपर से होलसिम का अंबुजा और ACC में जो हिस्सा खरीदा था वो खरीदा था 6.4 बिलियन यूएस डॉलर्स में।
इंडियन रुपीस के हिसाब से इक्यावन हज़ार करोड़ रुपए की ये डील थी। इकतीस हज़ार करोड़ रुपए के लिए ओपन ऑफर भी लाया गया था अंबुजा और ACC के शेयर धारकों के लिए। लेकिन अधिग्रहण जो ये हुआ है इसके लिए पैंतीस हज़ार आठ सौ उनासी करोड़ रुपए बैंकों से कर्ज जुटाना पड़ गया अदानी को। इस बार भी कर्ज उठाना पड़ गया। ग्रुप ने चौदह अंतर्राष्ट्रीय बैंकों से कर्ज जुटाया है और इस कर्ज को लेकर ही अब चिंता बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि इनकी अलग-अलग एंटिटीज पे कर्ज बहुत ज़्यादा है और इंस्टीट्यूशन भी मानते हैं कि कर्ज बहुत ज़्यादा है। लेकिन देखिए, सवाल तो अपनी जगह ठीक हैं और इस बार ये जो गिरवी रखा है हिस्सा, इसको लेकर भी कुछ ना कुछ कंसर्न्स ज़रूर डेवलप होंगे। लेकिन एक बार फिर से गौतम अदानी ने प्रूव कर दिया है कि वो एक बहुत ही धुरंधर बिजनेसमैन हैं और उनको टक्कर देना बहुत मुश्किल है, इसलिए ही वो दुनिया के नंबर दो पायदान पे हैं। बिजनेस जगत के तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़ रहे हैं biz tak के साथ। नमस्कार।